दोस्तों नमस्कार। यहाँ आज हमारे अथर्व गोट फार्म के पास का एक दृश्य है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ वीडियो में, लेकिन मेरा मूल उद्देश्य इस दृश्य को दिखाना नहीं है, बल्कि आपसे कुछ गंभीर बातें करना है। फिर भी नज़ारा मुझे मनोरम लग रहा था, इसलिए मैंने सोचा कि आप सभी को दिखाया जाए। यहाँ पर दो चिड़िया बैठी हुई हैं, शायद इन्हें हमारे स्थानीय भाषा में किलाटी कहते हैं। क्या बोलते हैं इसको? किलाटी। किलाटी बोलते हैं या ये टिटिहरी बोलते हैं, टिटिहरी। टिटिहरी बोलते हैं। ये दोनों टिटिहरी आकर के हमारी जो ये अथर्व गोट फार्म की बकरियां हैं इनकी पीठ पर चोंच मारकर निकल जा रही थी। अब वो किस कारण से ऐसा हो रहा था मुझे नहीं पता। फिर हमारे दोनों कुत्तों ने, एंजल हमारी वहाँ पर है और यहीं आसपास में शेरू है, इन दोनों ने मिलकर इन पक्षियों को यहाँ से दूर भगाया। और अभी जो मुख्य बात जिस बिंदु पर मुझे करनी थी वो ऐसा है कि आप किस तरीके से गोट फार्मिंग को एक बेहतर, या आप कह सकते हैं कि ज़्यादा मुनाफा निकालने वाला एक बिजनेस मॉडल बना सकते हैं, एक बिजनेस मॉडल के रूप में विकसित कर सकते हैं। ऐसा आप कैसे कर सक-, मतलब कर पाएंगे? जैसे आप में से तमाम सारे लोग ऐसे हैं जिनकी मजबूरी है, वो शहर में रहते हैं और उन्हें अपनी बकरियों को स्टॉल फीड पर ही रखना मजबूरी है। उन्हें भूसे का प्रबंध करके और तमाम सारी ऐसी चीज़ें जो उन्हें खिलाना है, <clears throat> मल्टीविटामिन और साल भर की चूनी या जो भी चीज़ें वो खिलाते हैं, हरा चारा, तमाम सारी ऐसी चीज़ें, वो सब कुछ स्टॉक करें और साल भर उनको खिलाएं। उनका पर डे का जो एक्सपेंस आता है, कहने के लिए तो पाँच से सात रुपये बताया जा-, जाता है, लेकिन मेरे अपने अनुसार अगर एक बकरी को ठीक ढंग से खिलाया जाए तो दस रुपये के करीब करीब प्रतिदिन का उसका चारा अगर आप उससे स्टॉल फीड पर रखते हैं तो उसका लगना चाहिए, लगता है मेरे अपने हिसाब से, क्योंकि शुरुआत में मैं, मैंने भी कुछ दिनों तक अपनी बकरियों को स्टॉल फीड पर ही रखा था। लेकिन अभी आप देख सकते हैं मेरी सभी बकरियां दूर दूर तक निकल गई हैं। कुछ बकरियां कुछ यहीं आसपास में है, जो आसपास में है उनका आप देख पा रहे हैं। ये पूरी तरीके से चराई पर ही रहती हैं। सुबह ये छः साढ़े छः बजे के आसपास, सात बजे के आसपास यहाँ पर बहुत दूर दूर तक मैदान है या कुछ ऐसे खेत हैं जिनमें ठंड के मौसम में गेहूं तो बोया जाता है, लेकिन चूँकि ये मिट-, ये मिट्टी बलुई है तो यहाँ पर धान की खेती बहुत ज़्यादा नहीं होती है, बहुत सीमित मात्रा में होती है। तो ऐसे तमाम सारे खेत अब ठंडियों तक यूं ही बने रहेंगे और बरसात चूँकि पड़ चुकी है इसलिए बढ़िया घास इस पर उगाई है, तो अच्छे इनके चारे का अच्छा प्रबंध कह लीजिए दो तीन चार महीनों के लिए हो गया है। हालांकि बरसात के लिए आपको थोड़ा भूसा, मतलब पर्सनली मैं भूसा और चूनी वगैरह स्टॉक करके रखता हूँ। बाकी जो स्थानीय किसान हैं उनकी बकरियाँ चराई चाहिए ही चाहिए उनको, चाहे बरसात ही क्यों ना होती रहे, वो घर पर खाना नहीं खाती हैं। लेकिन मेरी बकरियां स्टॉल फीड पर भी सेट हैं और ऐसे चराई भी बहुत अच्छे तरीके से करती हैं करती हैं। आप सभी देख सकते हैं हमारी बकरियों को पूरे चाव से यहाँ इस चारागाह में अपना पेट भर रही हैं।
चराई इनकी ज़बरदस्त है और कोई भी बकरी आपको मेरे इस फार्म की दुबली पतली नहीं दिखाई देगी। जो बच्चे, जिन्होंने भी ताज़ा ताज़ा बच्चे जने हैं उनको छोड़ करके, बाकी बच्चे हो जाएं चाहे जो एडल्ट बकरियां हैं, वहाँ पर मेरा ब्रीडर है, थोड़ा दूर है इसलिए क्लियर शायद ना आए। सभी बकरियां मेरी स्वस्थ हैं और प्रोडक्शन इनका लगातार चल रहा है, धीरे धीरे इनकी संख्या बढ़ रही है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि अगर आपको गोट फार्मिंग एक प्रॉफिटेबल बिजनेस मॉडल के रूप में कन्वर्ट करना है तो मेरी आ, अपनी सजेशन ये है कि हो सके तो गोट फार्मिंग के बिजनेस को आप शुरुआत बिल्कुल स्टॉल फीड से करें। अगर आपके पास बिल्कुल भी संभावना नहीं है, बिल्कुल भी संभावना नहीं है इसके अलावा, लेकिन जब स्टॉल फीड पर आपको थोड़ी सी सक्सेस मिल जाए, आप थोड़ा पैसा कमा लें, तो आप गांव देहात के साइड में ऐसी जगह पर जहां पर चराने के लिए साल में कम से कम दस दस महीने प्रबंध रहे सिर्फ बरसात को छोड़ करके, तो आप ऐसे किसी गांव में ज़मीन लें। यहाँ पर इर्द गिर्द में आपको सिर्फ दूर दूर तक जंगल दिखाई देंगे। मेरा फार्म पूरा जंगलों के बीच में बना हुआ है, किनारे गांव भी है, लेकिन अभी चराने के लिए पाँच छः किलोमीटर जंगल बहुत पर्याप्त है यहाँ पर। तो किसी ऐसी जगह पर ज़मीन लेकर के अपना फार्म बनाना चाहिए जहाँ पर सुबह शाम तीन तीन साढ़े तीन तीन घंटे इन बकरियों को चरा सकें आप। तो इसके अलावा आपको फिर कुछ भी एडिशनल देने की ज़रूरत नहीं है। हालांकि अगर आप देते हैं एडिशनल तो बकरियां और भी ज़्यादा स्वस्थ रहेंगी और भी ज़्यादा अच्छी रहेंगी। जो आप कुर्बानी के लिए बकरे तैयार कर रही हैं उनको भी आप बेहतर पोषण दे सकते हैं। मेरे बकरे अभी फ़िलहाल मैं इनको कुछ नहीं दे रहा हूँ, लेकिन फिर भी आप इनकी हेल्थ देख सकते हैं। अभी छः सात बकरी मैं तैयार कर रहा हूँ, तो हेल्थ में कोई कमी नहीं है। लेकिन अगर आप और भी एडिशनल इनको थोड़ा चारा खिलाना चाहें, सूखा चारा, दाना वगैरह, तो आप खिला सकते हैं। लेकिन इस तरह भी आपको मेरी बकरियां कोई कमज़ोर नहीं दिखेंगी, सारी की सारी बकरियां पूरी तरह से हेल्दी हैं। ये थी मेरी अपनी राय कि एक बकरी पालक को इस बकरी पालन के व्यवसाय को और भी प्रॉफिटेबल कैसे बनाया जा सकता है। आ, आपको क्या लगता है कि बेहतर तरीका क्या है बकरी पालन करने का, स्टॉल फीड पर या चराई पर? और आप जब जो भी गोट फार्मिंग कर रहे हैं तो गोट फार्मिंग आप स्टॉल फीड पर कर रहे हैं या, या चराई पर कर रहे हैं, हमें भी ज़रूर बताएं। और अगर आप चाहते हैं मैं आपके फार्म पर विज़िट करूं कभी, तो बिल्कुल आप अपना पूरा पता और फ़ोन नंबर मुझे दे सकते हैं। अभी हालांकि मैंने प्लान किया है कि जो लोकल के गोट फार्मर्स हैं जिनका अपना फार्म है, छोटा बड़ा जैसा भी है, वहाँ पर मैं विज़िट करूँगा और अगर आगे संभावना बनती है तो मैं दूर जाकर भी फार्म्स को विज़िट करूँगा और आप सभी तक जानकारी पहुँचाऊँगा। आज के लिए इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। मिलेंगे ऐसे ही किसी वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।